यूएस एकेडमी में सुबह घटना होती है, ये सोनपरी है, ये उसी स्कूल में पढ़ती है और सुबह ये भी स्कूल गई थी, उसी बस में तैनात थी और ये बच्ची सकुशल अपने घर पे है। आ, बेटा क्या नाम है तुम्हारा, किस तरह से घटना हुई, कैसे जाती हो स्कूल?
सोनपरी यादव। बस से।
बस से जाती हो। बस कब आती है?
आठ दस पे।
आठ दस पे आती है। ये बताओ स्कूल बस में बैठ के जाती हो या खड़ी होके जाती
कभी सीट मिल जाती है नहीं तो खड़े जाते हैं।
हो? मतलब जरूरत से ज्यादा बच्चे बैठाए जाते हैं।
हाँ हाँ।
हाँ, कहाँ कहाँ बस जाती है?
नरेनापुर से यहाँ जाती है इंडा तक।
अच्छा, कितने बच्चे रहते होंगे बस में?
तीस से चालीस।
तीस चालीस बच्चे रहते हैं। आज कितने बच्चे थे?
वो नहीं पता।
अच्छा ये बताओ, सारे बच्चे बैठे थे या खड़े होके भी जा रहे थे?
कुछ बच्चे खड़े होके जा रहे थे।
और कैसे क्या घटना हुई है वहां पे?
नहीं वो बहुत तेज चला रहे थे गाड़ी। आगे डंपर आ गया और पानी गिरा था सड़क पे। वो सोचे इस साइड लेके चलते हैं। का, वो काटे और वो स्लिप खा के खाई के तरफ़ गिर गया।
तो तुम लोग उसी में थे बस में ना?
हाँ।
कैसे निकल के बाहर आए हो?
कांच वाच टूट गया था बहुत सारे पेड़ थे तो रुक गया था मतलब बस तो कांच वाच टूट गया था उसी की वजह से। तो बहुत दो तीन लोग आए तो हम लोग कूद के आए।
कितने बच्चों को घायल होते हुए तुमने देखा है?
सर हमने सारे बच्चों को नहीं देखा कुछ बच्चों को देखा।
कुछ बच्चे घायल थे।
हाँ।
किस स्थिति में थे?
सर पूरा सर फट गया था और खून निकल रहा था।
अच्छा, ये जो तुम्हारे बगल में बच्ची थी, ये कहाँ कहाँ इसको कहाँ चोट लगा था?
सर इनको तो हम नहीं देख पाए थे मतलब सर हम तुरंत स्कूल में गए थे तो सर वाले लोगों को बताए कि वहाँ बस पलट गई है तो वो लोग दौड़ते हुए आए।
इनको देख नहीं पाई थी तुम। अच्छा, तुम ही जाके स्कूल में बताई थी बच्चों।
हाँ कुछ जो गार्ड अंकल थे वो कुछ लोगों को भेजे उसके बाद कुछ लोग नहीं आ रहे थे तो फिर हम गए तो बताए।
उसके बाद तुम कब घर आई हो?
सर साढ़े दस।
तो तुम्हारे बताने के बाद क्या स्कूल में छुट्टी हो गई, बच्चे सब चले गए?
नो सर थोड़े दिन रोका थोड़ी देर रोका गया मेरे हाथ से यहाँ से कांच धस गया था तो फिर हम गए वहाँ रिसेप्शन पे तो फिर वहाँ हम मैम को खोज रहे थे जिसे वो दवा ववा लगा दे तो तो वो वहाँ थी नहीं।
हाँ।
तो फिर हम चले गए क्लास में बैठे थे तब सर आए बोले इस क्लास में जितने भी सत्तर नंबर के बच्चे हैं उसे बाहर कर दीजिए। तो हम बाहर गए तो भैया बोले कहाँ तक कहाँ चोट लगी है तुम्हें? तो हम दिखाए यहाँ कांच धस गया था तो। तो फिर वो बोले ये तो मामूली सी चोट है जाओ क्लास में जाओ। फिर दीदी आई वो बोल रही हैं सर जो लोग हैं इसमें इस क्लास में जिसे चोट वोट लगी है सत्रह नंबर का उसे भेज दीजिए तो भेजे। उसके बाद तब भी कुछ नहीं हुआ फिर अंदर आ गए हम लोग क्लास के। उसके बाद आए सर सतीश सर सतीश सर आए उसके बाद बोल रहे हैं सब लोग ग्राउंड में चलो तो हम लोग ग्राउंड में गए। उसके बाद लाइन बनाए तब तक हमारे गाँव के कुछ लोग पहुँच चुके थे तो वो हमको अपने पास बुला लिए।
उसके बाद किसके साथ तुम घर आई?
सर हम अपने घर के भैया थे उन्हीं के साथ आए।
उसके बाद घर चली गई।
हाँ।
तो ये सोनपरी थी, ये उसी बस में मौजूद थी और पूरे हादसे को इस बिटिया ने बताया किस तरह से वहाँ पे बस में बच्चे जा रहे थे। ये लड़की खुद निकल के स्कूल में गई, सबको सूचना देती है, उसके बाद कुछ कर्मचारी आते हैं, उसके बाद इन लोगों को बच्चों को ग्राउंड में भेज दिया जाता है और फिर स्कूल की छुट्टी कर दी जाती है। लेकिन जब हम मौके पे गए तो वहाँ पे कोई भी स्टाफ मौजूद नहीं मिला।